नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Prep पर। MOCK TEST नंबर 8 आज हम करने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत जो हम प्रश्न देखेंगे उसमें विश्व भूगोल के 10 प्रश्न होंगे। 10 प्रश्न आपके होंगे environment and ecology के, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, और 5 प्रश्न हम देखेंगे economy के, भारतीय अर्थव्यवस्था के। मैं ओम प्रकाश पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। तरीका वही होगा, पहले आप आंसर करेंगे, फिर मिलान करेंगे और बाद में अपना स्कोर शेयर करेंगे। पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। कोबे लोहा इस्पात, मुल्तान मिट्टी के बर्तन, ओसाका कांच उद्योग, बर्मिंघम लोहा एवं इस्पात। असुमेलित कौन सा है? देखिए इसमें मैंने दो लोहा इस्पात के विकल्प बनाए हैं कि आप थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग पर जोर दें, आप सोचें इनमें से कोई गलत होगा, लेकिन ये नहीं है। इसका असुमेलित युग्म है ओसाका कांच उद्योग। ओसाका में कांच उद्योग नहीं है। ओसाका में अगर सूती वस्त्र उद्योग दिया होता यानी कॉटन इंडस्ट्री तो सही होता, और लोहा इस्पात होता तब भी सही होता। तो ये सी आंसर इसका हो जाएगा। प्रश्न संख्या 2, लैंड ऑफ गोल्डन वूल के नाम से किसे जाना जाता है? ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, जापान, नॉर्वे, ये चार विकल्प हैं और इसका सही उत्तर है, आप टिक करिए अपना, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को लैंड ऑफ गोल्डन वूल के नाम से जाना जाता है। ऐसे बहुत सारे और फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। ऐसे land of morning calm Korea को जाना जाता है, ऐसे land of midnight sun Norway को जाना जाता है, लैंड ऑफ कंगारू ऑस्ट्रेलिया को जाना जाता है। ऑस्ट्रेलिया को एक नाम से और जाना जाता है, लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या 3, थर्ड प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? बद्दू अरब, हैदा ईरान, यूकाधीर साइबेरिया, इकांथा दक्षिण अफ्रीका। इसका सही उत्तर आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, और इसका सही उत्तर है बी, हैदा ईरान सही नहीं है, क्योंकि हैदा जो है वो अमेरिका में है, ईरान में नहीं है, अमेरिका में है। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न देखते हैं। लिथोफाइट है कड़ी चट्टानों में उगने वाली वनस्पति, मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति, जलभराव क्षेत्र की वनस्पति, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर आप अपना टिक करिए। वीडियो को पॉज कर दीजिए अगर स्पीड तेज लग रही है, आराम से समय लेकर ईमानदारी के साथ आंसर टिक करिए और इसका सही उत्तर है 4 का ए। कड़ी चट्टानों में उगने वाली जो वनस्पति होती है उसे हम कहते हैं लिथोफाइट। इसके अलावा जो दो विकल्प दिए हैं, मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाली वनस्पति, इनको जेरोफाइट कहा जाता है, और जो जलभराव क्षेत्र में उगने वाली वनस्पति है, यहाँ जहाँ पे जल प्लावित होता है, उसे हाइड्रोफाइट कहा जाता है। जल प्लावित क्षेत्रों में जो होती है उसे हाइड्रोफाइट कहा जाता है। आगे हम बात करते हैं प्रश्न संख्या 5 की। पांचवा प्रश्न है, स्वेज नहर स्थित है। ये दो वाटर बॉडी दी हुई हैं, किनके किनके बीच में? लाल सागर भूमध्य सागर, इरी और ओंटारियो के बीच में, काला सागर भूमध्य सागर के बीच में, इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कौन सा उत्तर सही है। सोच विचार कर सही से उत्तर दीजिए और इसका पांचवें का सही उत्तर है ए, ये जो है इसका सही उत्तर है, लाल सागर और भूमध्य सागर। लाल सागर की तरफ जो बंदरगाह है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप नोट कर लीजिए, वो है पोर्ट सईद, ठीक है ना। और भूमध्य सागर की ओर जो बंदरगाह है वो है पोर्ट सईद, और लाल सागर की ओर जो बंदरगाह है वो पोर्ट स्वेज, लाल सागर की ओर पोर्ट स्वेज, ध्यान रखिएगा। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? हार्मुज फारस की खाड़ी व ओमान की खाड़ी, बास्फोरस काला सागर व मरमरा सागर, मैगलन अटलांटिक व हिंद महासागर, और टारस अरफुरा सागर व पापुआ की खाड़ी। प्रश्न संख्या छः का आपको बताना है कौन सा सही नहीं है, और इसका सही उत्तर है सी, मैगलन अटलांटिक और महासागर और हिंद के बीच में नहीं है, ये अटलांटिक और प्रशांत के बीच में है। प्रश्न संख्या सात लेते हैं, निम्नलिखित नदियों एवं उद्गम स्थलों का कौन सा जोड़ा असुमेलित है, ये आपको बताना है। नाइजर गिनी, लीना बेकाल पर्वत, यांगसी हिमालय पर्वत, सिंधु मानसरोवर झील। बताना है कौन सा गलत है, यानी कि उद्गम स्थल जहां से वो निकलती हैं। और इसका सही उत्तर है सेवन का सी, यांगसी हिमालय पर्वत गलत है। यांगसी नदी जो है वो तिब्बत के पठार से निकलती है, ठीक है ना। तो ऐसे ही चीज़ें आप पढ़िए, जब ये टेस्ट होता है इसका मतलब होता है कि इस तरह की इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है, है ना। तो आप जो जो भी प्रश्न आपका फंसे या आपको नहीं आता है या कमज़ोर लग रहा है, उसको अपने टेक्स्ट बुक से उठाकर, नोट से उठाकर पढ़ लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? ब्रह्मपुत्र, शरावती, यमुना, माही। कौन सी नदी है जो दो बार काटती है? और इसका सही उत्तर है माही। माही नदी यमुना सॉरी कर्क रेखा को दो बार काटती है, बाकी ये नहीं। प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? नियाग्रा जलप्रपात, सेंट लॉरेंस नदी, एंजल कैरो नदी, जोग गोदावरी नदी, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए, उपयुक्त में से कोई नहीं सही सुमेलित मतलब है कि सारे सुमेलित हैं, ये समझिएगा इसको। उपयुक्त में से कोई नहीं आंसर जब आप टिक कर रहे हैं यानी कि सारे के सारे सुमेलित हैं ये तीनों। देखिए क्या है इसका आंसर, और इसका सही आंसर है जोग प्रपात गोदावरी नदी नहीं, जोग प्रपात आपको पता होगा शरावती नदी पर है, ठीक है ना। प्रश्न संख्या दस, भूगोल का ये अंतिम प्रश्न है आज का। टांगानिका झील स्थित है जाम्बिया, तंजानिया, जैरे या अंतिम विकल्प है उपयुक्त सभी। कहाँ स्थित है? ये सारे देश दिए हुए हैं, अफ्रीका महाद्वीप के देश हैं, और इसका सही उत्तर है दस का डी। ये इसका जो विस्तार है वो जाम्बिया, तंजानिया और जायरे तीनों में है। प्रश्न संख्या ग्यारह से बीस तक के जो प्रश्न हैं वो प्रश्न हैं पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ environment एंड ecology के। चलिए करते हैं। निम्नलिखित में से पर्यावरण के जैविक संगठनों की पहचान कीजिए। कौन से जैविक संगठक हैं? सूक्ष्मजीव स्थल, सौरताप, जल, पादप, मनुष्य। ये विकल्प आपके सामने हैं, बताइए कौन से इसमें जैविक संगठक हैं।
और इसका सही उत्तर है सूक्ष्म जीव जैविक है, पादप जैविक है और मनुष्य जैविक है। तो उत्तर हो जाएगा वन फाइव सिक्स, यानी कि सी आंसर हो जाएगा। सी उत्तर इसका सही है। प्रश्न संख्या बारह, निकेत है वह स्थान जहां पर जीव जंतु निवास करते हैं। दूसरा है एक प्रजाति के जीवित रहने के लिए आवश्यक जैविक, भौतिक व रासायनिक कारक। और तीसरा है प्राथमिक उपभोक्ता का आवास। और चौथा है डी विकल्प, स्थानीय स्तर पर पाई जाने वाली जलवायु। और बारह का सही उत्तर है, आपको पता होगा, बी, एक प्रजाति के जीवित रहने के लिए आवश्यक जैविक, भौतिक एवं रासायनिक कारक। प्रश्न संख्या तेरह, सही क्रम की पहचान कीजिए। कोशिका, अणु, जीव, जनसंख्या, आपको क्रम बताना है इसका, कैसे ये क्रम में व्यवस्थित होंगे। तो ये सारे यही चार चीज़ें दी हैं, आप देख लीजिए। और इसका सही उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ वो है अणु, अणु के बाद कोशिका, फिर जीव, फिर जनसंख्या। प्रश्न संख्या चौदह हम लेते हैं, निम्नलिखित में से टैगा वनस्पति की पहचान करें। कौन सी टैगा वनस्पति है इनमें से? मॉस, फर, आर्किड, स्प्रूस। पहचान कीजिए। और इसका सही उत्तर है फर है और इसमें हो जाएगी स्प्रूस, यानी कि दो और चार, और ये विकल्प है सी। चौदह का उत्तर हो जाएगा सी। प्रश्न संख्या पंद्रह, असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। उत्पादक प्रथम पोषण स्तर, प्राथमिक उपभोक्ता द्वितीय पोषण स्तर, द्वितीय उपभोक्ता तृतीय पोषण स्तर और तृतीय उपभोक्ता अपघटक। बताइए कौन सा असुमेलित है? पहला, दूसरा, तीसरा तो सुमेलित है, तृतीय उपभोक्ता ये अपघटक गलत है, ये सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असुमेलित है? पुस्ताज Venezuela, savanna Africa, campos Brazil, prairie उत्तरी अमेरिका। सही उत्तर आप बताइए, थोड़ा सा समय मैं आपको दे रहा हूं। और इसका सही उत्तर है सोलह का ए, पुस्ताज वेनेजुएला नहीं, पुस्ताज हंगरी। आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो आप याद कर लीजिए, हंगरी है तो ये असुमेलित हो जाएगा। Savanna Africa, campos Brazil, prairie उत्तरी अफ्रीका, अमेरिका सही है। ऐसे प्रश्न मैं ज़्यादा क्यों बनाता हूँ, कौन सा असुमेलित है क्या है, इससे तीन चार फैक्ट तैयार हो जाते हैं आपके। तीन तो पहले से ही सही दिए रहते हैं और एक जो गलत होता है उसको भी मैं यहाँ पर डिस्कस करता हूँ, आपको बताता हूँ। तो हम लोग जब डिस्कस कर लेते हैं तो इस ये भी आपका तैयार हो जाता है, इसलिए ऐसे प्रश्न मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। निम्नलिखित में से किसे समुद्रों का वर्षा वन कहा जाता है? महासागरीय शैवाल, महासागर का दिखने वाला रंग, प्रवाल भित्ति, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर आप टिक करिए, बिल्कुल गलत मत करिएगा। पहले भी ये प्रश्न हम डिस्कस कर चुके हैं, environment की जिन्होंने क्लास देखी होगी वहाँ पर, और इसका सही उत्तर है प्रवाल भित्ति, ठीक है ना। environment ecology हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, भारत का भूगोल भी डिस्कस कर चुके हैं, तो वहाँ से आप ये सब चीज़ें तैयार कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक दिया हुआ है। असुमेलित युग्म की पहचान करें। वेम्बनाड केरल, दीपोर बिल अरुणाचल प्रदेश, भोज मध्य प्रदेश, पोंग डैम झील हिमाचल प्रदेश। ये झीलें दी हैं, वाटर बॉडी दी हुई हैं और आपको बताना है कौन सा असुमेलित है स्टेट से। तो इसका सही उत्तर अठारह का बी है, दीपोर बिल अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, ये कहाँ है? असम में। प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? चिल्का झील, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, लोकटक झील, वुलर झील।
किसे रामसर का दर्जा प्राप्त है? बताइए, 19 का उत्तर दीजिए। आप ध्यान से इसको देखिए तो ये सभी के सभी रामसर हैं, ठीक है ना, रामसर साइट्स हैं। प्रश्न संख्या 20, निम्नलिखित कथनों में सत्य कथन की पहचान आपको करनी है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, बढ़ते पोषण स्तरों में ऊर्जा की प्रगामी हानि होती है। ये दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, दोनों स्टेटमेंट में आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट सही है, और दोनों के दोनों स्टेटमेंट ये सही हैं। 20 का सी हो जाएगा। ऊर्जा प्रवाह एक दिवसीय होता है, एक दिशीय होता है, और बढ़ते पोषण ऊर्जा स्तर जो होते हैं उसमें ऊर्जा की प्रगामी हानि होती है। वो पढ़ते ना आप, 100 होगा फिर 10 हो जाएगा, 10 से फिर 1 हो जाएगा, ठीक है ना, 1/10 ही जाता है। प्रश्न संख्या 21, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? आप समझ गए होंगे, आपको 21 से 25 तक के जो प्रश्न हैं वो भारतीय अर्थव्यवस्था से हैं। मूल्य का स्थिरीकरण, मूल्य का मापन, मूल्य का संचय, मूल्य का हस्तांतरण, कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? प्रश्न संख्या 21 का सही उत्तर है ए, मूल्य का स्थिरीकरण नहीं करती मुद्रा, मापन करती है, संचय करती है, हस्तांतरण करती है, ये तीन काम करती है। प्रश्न संख्या 22, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? पुरानी मुद्रा जब बंद कर दी जाए और नई मुद्रा चलाई जाए, ऐसा हुआ है अभी हाल में, क्या कहा जाता है? विमुद्रीकरण, अवमूल्यन, मुद्रा संकुचन, मुद्रा स्फीति। तो मुद्रा स्फीति कहते हैं या क्या कहते हैं आप बताइए। और प्रश्न संख्या 22 का सही उत्तर है विमुद्रीकरण, ठीक है ना, सिंपल सा प्रश्न है। प्रश्न संख्या 23, स्टैगफ्लेशन से तात्पर्य है मंदी के साथ मुद्रास्फीति, विकास के साथ मुद्रास्फीति, विकास के साथ मुद्रा अवस्फीति, पहले अवस्फीति उसके बाद मुद्रा स्फीति। और प्रश्न संख्या 23 का सही उत्तर है मंदी के साथ मुद्रा स्फीति, ठीक है ना, याद रखिएगा स्टैगफ्लेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अवमूल्यन का उद्देश्य हो सकता है, प्रश्न संख्या 24, क्या उद्देश्य हो सकता है अवमूल्यन करने का, है ना। अभी करंट अफेयर में हमने सुबह एक वेनेजुएला के मुद्रा की बात की थी कि उसका अवमूल्यन वहाँ पे किया गया है, आपने वीडियो देखा होगा। तो रोज़ 4 बजे जो वीडियो आता है सवेरे पूरे दिन का, जैसे 23 तारीख को आ रहा है तो पूरे दिन का करंट अफेयर पहले ही उसमें जो आप दिन में पेपर में पढ़ेंगे वो सब इंपॉर्टेंट रहता है उसमें। तो उसमें देखिए अवमूल्यन क्या होता है, क्या उद्देश्य इसका हो सकता है। तो 24 का सही उत्तर क्या है, निर्यात को प्रोत्साहन देना। जब आपके देश की मुद्रा का अवमूल्यन होता है यानी कि उसकी वैल्यू कम हो जी, मान लीजिए कि डॉलर के मुकाबले आपकी मुद्रा की बात की जाए कि भारतीय मुद्रा का अवमूल्यन हो गया, तो पहले अगर पैंसठ रुपये का था अवमूल्यन होगा तो पचहत्तर रुपये का हो जाएगा, यानी कि एक डॉलर के बदले हमको पचहत्तर रुपये चुकाने पड़ेंगे, यानी कि डॉलर मजबूत होगा, रुपया कमज़ोर होगा। अब अमेरिका या कोई देश यहाँ से कोई सामान मंगा रहा है तो उसको सस्ता पड़ेगा क्योंकि उसको पचहत्तर रुपये के बराबर केवल एक डॉलर देना पड़ रहा है। ऐसे में क्या होगा, हमारा निर्यात बढ़ जाएगा, एक्सपोर्ट हमारा बढ़ जाएगा। प्रश्न संख्या 25, भारतीय बैंक रिजर्व बैंक निम्नलिखित में से किस प्रकार का बैंक है? वाणिज्यिक बैंक, केंद्रीय बैंक, अग्रणी बैंक, सहकारी बैंक, कैसा बैंक है ये बताइए। प्रश्न संख्या 25 का सही उत्तर है यह एक सेंट्रल बैंक है यानी केंद्रीय बैंक है। बी आंसर इसका सही है।
कैसा लगा आपको टेस्ट? अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, और अच्छा लगा होगा तो दूसरों तक पहुंचाइएगा, अपने मित्रों को लाभ पहुंचाइएगा। इसके आंसर शीट देखिए इसमें नीचे दी हुई है, यहाँ पर इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। TELEGRAM ग्रुप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ से TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन करिए, क्योंकि अभी साइट अपनी नहीं बन पाई है। साइट जब बन जाएगी तो साइट पे ये सारी चीज़ें अपलोड होंगी। TELEGRAM से आप डाउनलोड कर लीजिए, तो वहाँ पर ये प्रोवाइड हम लोग कराते रहते हैं। और करंट अफेयर का वीडियो आप ज़रूर देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आप नीचे जाके देखेंगे, नीचे पड़ा होगा उसका लिंक, तो उसको ज़रूर देखिए, क्योंकि वो बहुत अच्छा डिटेल में बनाया गया वीडियो है, प्री मेंस दोनों में काम आएगा। ठीक है, फिर मिलते हैं किसी ऐसे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।